कौन है ये सूर्या?
तो दोस्तों यूं तो box office के ऊपर काफ़ी सारी फिल्में चल रही है और दोस्तों चलती आ रही है। बाकी दोस्तों आज की जनता जनार्दन है और जनार्दन है समझदार। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि दोस्तों आज के टाइम पे सभी को पता है कि कौन सी फिल्में देखना और कौन सी फिल्में नहीं देखना। इसी के चलते दोस्तों आज हम आपको छः फिल्मों के अपडेट देने वाले हैं, जिसमें से दोस्तों शामिल होगी स्त्री टू के box office collection, Thangalaan movie है box office collection, हम आपको बताएंगे नानी सर की फिल्म शनिवारम के और गॉड मूवी के एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में, और हम बात करेंगे akshy Kumar और John Abraham की फिल्म के box office collection के बारे में। तो दोस्तों अगर आपको किसी और फिल्म के बारे में भी जानना है तो कमेंट बॉक्स खाली है, जाके कमेंट करिए और साथ ही साथ में आपके प्यारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए अगर नए मेहमान हैं तो। दोस्तों हम बात करते हैं हमारी पहली फिल्म स्त्री टू के बारे में। तो आप सभी को पता है कि स्त्री टू ने box office के ऊपर झंडे गाड़ दिए और दोस्तों इसके पीछे जो बड़ी बड़ी फिल्में हैं वो पानी भरती हुई नजर आ रही है, क्योंकि दोस्तों जिस तरीके से इस फिल्म ने कलेक्शन करे हैं ना, उसकी उम्मीद तो खुद मेडॉक वालों ने नहीं लगाई थी जिन्होंने इस फिल्म को बनाया है। आमिर कौशिक के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म स्त्री टू, जिसने अपने पहले ही दिन चौसठ करोड़ अस्सी लाख रुपए का कलेक्शन करके सभी के पैरों तले से जमीन खसका दी और दोस्तों मूवी ने अपने पहले ही हफ्ते में दो सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया और दोस्तों कमा लिए दो सौ इक्यानवे करोड़ पैंसठ लाख रुपए। जबकि दोस्तों बात करी जाए तो मूवी का तेरह दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन हमको काफी अच्छा देखने के लिए मिला और दोस्तों फिल्म अपने चौदहवें दिन भी लगभग दस करोड़ रुपए की ऑक्यूपेंसी बता रही है, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि भाई साहब स्त्री टू ने केवल चौदह दिनों में चार सौ चौबीस करोड़ रुपए का कलेक्शन ऐसे ही नहीं कर लिया, जनता का सपोर्ट फिल्म के साथ है। दोस्तों बात करी जाए मूवी के ग्रॉस कलेक्शन की, तो स्त्री टू ने ग्रॉस कलेक्शन में फाड़ के रख दिया और दोस्तों चार सौ अंठानवे करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया। इसी के साथ दोस्तों फिल्म ने विदेशी मार्केट में भी कमाल के कलेक्शन करे हैं और दोस्तों इक्यानवे करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया। इसी के साथ दोस्तों फिल्म का world wide gross collection all over India और विदेशी मार्केट का मिला करके पांच सौ उन्नबे करोड़ रुपए होता है, जो कि दोस्तों वाकई में काबिल तारीफ है। और दोस्तों आने वाले एक दिन में और ये फिल्म 600 करोड़ रुपए के क्लब के अंदर शामिल हो जाएगी, मुझको पूरी उम्मीद है, क्योंकि दोस्तों फिल्म बेहतरीन, शानदार और जानदार है। इसी के साथ दोस्तों बात करें John Abraham सर की फिल्म Vedaa मूवी के बारे में, तो दोस्तों ये फिल्म एक mass entertaining action thriller film है, जिसके अंदर आपको सरवरी, John Abraham सर और दोस्तों कई सारे कैरेक्टर जैसे कि अभिषेक बनर्जी भी बेहतरीन काम करते हुए नजर आते हैं। निखिल आडवाणी के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म Vedaa, जिसने अपने पहले दिन छह करोड़ तीस लाख रुपए का दमदार कलेक्शन करा और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में सत्रह करोड़ साठ लाख रुपए कमा लिए थे। दोस्तों फिल्म तेरहवें दिन लगभग उनतीस लाख रुपए कमा चुकी थी और दोस्तों मूवी ने अपने चौदहवें दिन का जो प्रिडिक्शन है वो लगभग बीस लाख रुपए का बताया, जिसके चलते फिल्म Vedaa का अभी तक का चौदह दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन 20 करोड़ 10 लाख रुपए हो चुका है। फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन 28 करोड़ रुपए हो चुका है और फिल्म विदेशी मार्केट से 8 करोड़ रुपए कमा चुकी है, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 36 करोड़ रुपए हो चुका है। और दोस्तों मूवी का बजट 50 करोड़ रुपए है, यानी कि Vedaa फिल्म भी कहीं ना कहीं box office पे फ्लॉप साबित हो चुकी है। इसी के साथ दोस्तों बात करी जाए akshy Kumar की फिल्म Khel Khel Mein मूवी के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि एक तो इसका मूवी का नाम काफ़ी अच्छा है और जितना अच्छा इस फिल्म का नाम है उतना ही अच्छा फिल्म का काम भी है। जब आप इस फिल्म को देखने बैठेंगे तो फिल्म आपको कहीं से भी बोर नहीं करने वाली, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म को मैं खुद जाके देख के आया हूँ और दोस्तों फिल्म इतना ज़्यादा हंसाती है कि आपका पेट दुखने लगेगा। फिल्म के अंदर कॉमेडी है, बाकी कॉमेडी के साथ साथ में सस्पेंस और दोस्तों ट्विस्ट भी है, जिसको देखने के बाद में आप कहेंगे कि यार क्या फिल्म बनाई है। मुदस्सर अजीज ने जी जान लगा दिए फिल्म के अंदर काम करने में। दोस्तों इसी के साथ में फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन जो था वो था पाँच करोड़ पाँच लाख रुपए। फिल्म का पहले हफ्ते का कलेक्शन 19 करोड़ 35 लाख रुपए था और दोस्तों मूवी ने अपने तेरहवें दिन लगभग पिचहत्तर लाख रुपए कमा लिए। इसी के साथ दोस्तों फिल्म अपने चौदहवें दिन लगभग साठ लाख रुपए की ऑक्यूपेंसी बता रही है और मूवी का चौदह दिनों का नेट कलेक्शन 25 करोड़ 10 लाख रुपए हो चुका है। तो मूवी का ग्रॉस कलेक्शन बयालीस करोड़ रुपए देखने के लिए मिल रहा है। वहीं पर दोस्तों फिल्म ने विदेशी मार्केट से 17 करोड़ रुपए कमा लिए, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन साठ करोड़ रुपए देखने के लिए मिल रहा है। और यहां पर दोस्तों फिल्म Khel Khel Mein मूवी box office के ऊपर हो चुकी है एक काफी बड़ी फ्लॉप, क्योंकि दोस्तों मूवी का बजट है केवल और केवल 100 करोड़ रुपए, फिर भी दोस्तों ये फिल्म आंकड़ा पार नहीं कर पाई। बाकी एक बात क्लियर कह दूं दोस्तों कि Khel Khel Mein मूवी काफी ज्यादा अच्छी है और दोस्तों ऑनेस्ट रिव्यू मिले हैं मूवी को ऑडियंस की तरफ से। अगर आपने नहीं देखे तो हमारे चैनल पे जाके चेक कर सकते हैं। पहले फिल्म शनिवारम के बारे में, तो दोस्तों ये मूवी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसके अंदर आपको नानी सर, एस जे सूर्या और दोस्तों प्रियंका पारुल जैसे one of the best character काम करते हुए नजर आ रहे हैं। फिल्म को डायरेक्ट करा है विवेक अधिरिया ने और मूवी को प्रोड्यूस कर रहे हैं डी वी वी दयानंद। और अगर बात करी जाए मूवी के बजट की तो दोस्तों वो केवल 90 करोड़ रुपए है और 90 करोड़ रुपए में ये फिल्म तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नाडा और हिंदी लैंग्वेज में रिलीज करी जाएगी। अब दोस्तों बढ़ते हैं कि फिल्म ने अभी तक विदेशी मार्केट से कितने करोड़ रुपए का एडवांस बुकिंग कलेक्शन कर लिया है। तो आपको जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि फिल्म शनिवारम ने अभी तक यूएसए से दो लाख पचास हजार डॉलर का कलेक्शन कर लिया, जो कि दोस्तों हिंदी करेंसी में होता है दो करोड़ सात लाख पचास हजार रुपए। वहीं पर दोस्तों अगर बात करी जाए तो इंडिया के अंदर इस फिल्म ने अभी तक दो करोड़ रुपए का एडवांस बुकिंग कलेक्शन कर लिया है, जिसके चलते दोस्तों फिल्म शनिवारम ने अभी तक हम सभी के बीच में चार करोड़ सात लाख पचास हजार रुपए का एडवांस बुकिंग कलेक्शन इकट्ठा कर लिया है। यानी कि दोस्तों यहाँ पर फिल्म शनिवारम अपने पहले दिन बड़ी आसानी से दस करोड़ रुपए की ओपनिंग तो ले ही लेगी। इसी के साथ दोस्तों हम बात करते हैं हमारी अगली फिल्म Thangalaan मूवी के बारे में। तो दोस्तों अगर आपने इस फिल्म को नहीं देखा है तो आप जाके फिल्म को देखिए, क्योंकि दोस्तों मूवी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन और शानदार है। मूवी के दोस्तों एक्शन सीन्स काफ़ी डिफरेंट है, मूवी की स्टोरी लाइन काफ़ी ज़्यादा अलग है और दोस्तों मूवी के अंदर जिस तरीके से स्टोरी को डेवलप करा गया है वो वाकई में कमाल की है। दोस्तों अगर आप ये फिल्म देखने बैठते हैं तो आप इतने से भी बोर नहीं होने वाले। और दोस्तों चियान विक्रम का नाम ही इसलिए जाना जाता है क्योंकि हर बार वो यूनिक कंटेंट लेकर आते हैं और इस बार भी आप सभी के बीच में Thangalaan मूवी एक यूनिक कंटेंट है, क्योंकि दोस्तों इस मूवी के अंदर आपको यूनिक कंटेंट इसलिए देखने के लिए मिलेगा क्योंकि इस फिल्म के अंदर माइनिंग करी जाती है हीरो की, और हीरो की माइनिंग के साथ साथ में कैसे जादू को जोड़ा गया है वो दोस्तों एक काफ़ी विश्वसनीय और दोस्तों सोचने वाली बात है। ऐसे में दोस्तों बात करी जाए कि Thangalaan मूवी कितने करोड़ रुपए का कारोबार कर चुकी है, तो दोस्तों मूवी ने अपने पहले हफ्ते में अड़तीस करोड़ पंचानवे लाख रुपए का कारोबार करा। तो मूवी ने अपने ग्यारहवें दिन कमाए एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए। मूवी का बारहवें दिन का कलेक्शन रहा सत्तर लाख रुपए का और दोस्तों मूवी ने तेरहवें दिन कमाए लगभग पैंतालीस लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों ये फिल्म चौदहवें दिन का जो प्रिडिक्शन बता रही है वो लगभग चालीस लाख रुपए का बता रही है, जिसके चलते फिल्म का चौदह दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन चौवालीस करोड़ पैंतीस लाख रुपए हो चुका है। मूवी का ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है चौसठ करोड़ रुपए और दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज यानी कि विदेशी मार्केट से बीस करोड़ रुपए का कारोबार कर लिया है, जिसके चलते मूवी का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन चौरासी करोड़ रुपए हो चुका है। और दोस्तों मूवी का बजट कितना था, केवल तीस करोड़ रुपए, यानी कि दोस्तों यहां पर फिल्म Thangalaan एक काफी बड़ी हिट फिल्म बन चुकी है। इसी के साथ दोस्तों हम बढ़ते हैं थालापति विजय सर की one of the best action thriller film Goat movie के बारे में। तो आपको बता दें कि इस मूवी का पूरा नाम है the greatest of all time, जो कि दोस्तों एक काफ़ी यूनिक और डिफरेंट नाम है और इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं वेंकटेश प्रभु सर। अगर बात करी जाए तो मूवी के अंदर आपको थलापति विजय सर के दो रोल देखने के लिए मिलेंगे, यानी कि जुड़वा रोल देखने के लिए मिलेंगे। मूवी के अंदर आपको प्रभु देवा सर भी नजर आ रहे हैं और मूवी की स्टोरी एक साईफाई के ऊपर होने वाली है। अब दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर द ग्रेटेस्ट ऑल टाइम ने हम सभी के बीच में विदेशी मार्केट में झंडे गाड़ के रख दिए, क्योंकि वहां से दोस्तों जो मूवी का एडवांस बुकिंग कलेक्शन है वो काफ़ी तगड़ा निकल के आ रहा है। और दोस्तों मूवी को अभी रिलीज होने में और दोस्तों आठ नौ दिन का समय बाकी है। बाकी दोस्तों उसके बावजूद भी ये फिल्म एडवांस बुकिंग में छप्पड़ फाड़ते हुए नजर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि गॉट मूवी जिसने अभी तक ओवरसीज मार्केट से पाँच लाख पचास हज़ार डॉलर का एडवांस बुकिंग कलेक्शन कर लिया है। और दोस्तों इस फिल्म ने हिंदी करेंसी को अगर कन्वर्ट करा जाए तो चार करोड़ छप्पन लाख पचास हज़ार रुपये का केवल विदेशी मार्केट से कलेक्शन करा है। और अगर बात करें इंडिया की तो ऑल ओवर इंडिया में अभी तक फिल्म की एडवांस बुकिंग स्टार्ट नहीं हुई है, फिर भी दोस्तों इस फिल्म ने लगभग एक करोड़ रुपए के आसपास एडवांस बुकिंग कलेक्शन कर लिया है। तो सोचिए कि जब ऑल ओवर इंडिया में इस फिल्म की एडवांस बुकिंग स्टार्ट होगी तो दोस्तों फिल्म कितना तगड़ा एडवांस बुकिंग कलेक्शन करेगी। हाल फिलहाल में दोस्तों फिल्म की झोली के अंदर अभी तक छह करोड़ रुपए के आसपास का कलेक्शन आ चुका है। अब दोस्तों देखते ये है कि जब ये फिल्म अपने पहले दिन की ओपनिंग लेगी तो वर्ल्ड वाइड मार्केट में क्या डेढ़ सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर पाएगी या फिर नहीं, वो वक्त हमें बताएगा। वैसे दोस्तों आपको हमारी अपडेट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद।